हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। आज की इस क्लास में हम एक ट्रायंगल बनाएंगे जिसकी एक साइड की लंबाई हमें बताई गई है और कोई दो एंगल बताए गए हैं। हमें एक साइड की लंबाई और कोई दो एंगल बताए गए हैं। तो इसमें दो सिचुएशंस होती हैं। पहली सिचुएशन ये होगी कि मान लीजिए हमने ये ट्रायंगल बनानी है एबीसी और हमें उन्होंने साइड बीसी की लंबाई मान लीजिए बताई है सेवन सेंटीमीटर और ये एंगल मान लीजिए 45 का है और ये है 35 का। ये एंगल हमें उन्होंने बता रखे हैं। क्या बता रखा है? गिवन इसमें क्या होगा? BC is equal to seven centimetre, angle B is equal to 45 degree और angle C is equal to 35 degree. तो ये क्या सिचुएशन है? इसमें हमारा ए एस ए वाला क्राइटेरियन लगता है, एंगल साइड एंगल। दो एंगल हमें मालूम है और उनके बीच की साइड मालूम है। इसके ऊपर हमने एक वीडियो बना के आपको समझा दिया कैसे बनाते हैं। फिर मैं थोड़ा रिपीट कर देता हूँ। इसमें क्या करेंगे हम, पहले बीसी साइड बनाएंगे with the help of scale seven centimetre की। फिर हम क्या करेंगे, डिवाइड डी से यहाँ पर एंगल बी पर बनाएंगे 45 डिग्री का, ये डी से बनाएंगे और यहाँ पर हम डी से बनाएंगे फिर 35 का। तो ये दोनों एंगल डी से बना दिए, जिस पॉइंट पर वो काटेंगे वो एंगल पॉइंट हो जाएगा ए, वर्टेक्स ए। तो इस प्रकार आपकी ट्रायंगल बन जाएगी। दूसरी सिचुएशन क्या होगी? दूसरी सिचुएशन में क्या होगा कि आपको ये दोनों एंगल नहीं बताए गए। मान लीजिए ये 45 है, ये बताया गया है, ठीक है, और ये मान लीजिए बताया गया 100 डिग्री। तो ये दो एंगल आपको बताए गए हैं। तो आपको गिवन में क्या लिखेंगे वो, BC is equal to seven centimetre, angle A is equal to 100 degree और angle B is equal to 45 degree. ये गिवन है। तो अब आपने ट्रायंगल बनानी है। तो इसमें हमारा ए एस ए वाला क्राइटेरियन नहीं लग सकता क्योंकि बीच की साइड हमें मालूम नहीं है। ये एंगल मालूम है, ये एंगल मालूम है, लेकिन इसकी लंबाई हमको मालूम नहीं है। हमें मालूम है इस लंबाई की। तो ये वाला क्राइटेरियन नहीं लग सकता। तो हमें क्या करना है, थोड़ा सा अपना माइंड अप्लाई करना है। कैसे? आप जानते हो कि तीन जो एंगल होते हैं एक ट्रायंगल के, उन तीनों का जोड़ होता है 180 डिग्री। जैसे angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree.
तो अभी यहाँ पर angle A hundred hundred degree है गिवन, ये 45 डिग्री है और एंगल सी हमको मालूम नहीं है, वो हमने पता करना है, तीनों का जोड़ 180 हो गया। ये गिवन है 100 डिग्री, ये 45 गिवन है और ये तो तीनों का टोटल 180 हो गया। तो ये आपकी इक्वेशन बन गई। तो इक्वेशन में आपको हमने समझाया था कि कोई भी जो हम जो एक्सप्रेशन है लेफ्ट साइड से राइट में ले जा सकते हैं, राइट से लेफ्ट में ला जा सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इनको दोनों को राइट साइड ले जाएंगे, यहाँ कर लेते हैं। Angle C is equal to 180 degree, अब चूंकि ये प्लस है वहाँ पे जाके माइनस हो जाएगा, minus hundred degree minus forty five degree. इन दोनों को हम ले गए राइट साइड, तो एंगल सी की वैल्यू निकल जाएगी 180 degree minus 145 degree is equal to 35 degree. तो अभी हमने एंगल सी ढूंढ लिया। तो जब हमें एंगल सी पता लग गया तो हम ए एस ए क्राइटेरियन से इस ट्रायंगल को बना सकते हैं। मतलब पहले हम साइड बी सी बनाएंगे, उसके ऊपर यहाँ पर हम फिर एंगल बी बनाएंगे, यहाँ से एंगल सी बनाएंगे, वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे लाइंस यहाँ पर, ये हो जाएगा ए बी सी, ये 45 डिग्री, ये 35 डिग्री। ये हमें, हमने ढूंढा, हमें बताया गया था ये वाला एंगल, लेकिन इन दोनों की हेल्प से हमने ये एंगल का पता कर लिया और ये हमने ट्रायंगल बना ली। तो ऐसे क्वेश्चंस भी आपको आएंगे जब आपको ये वाला एंगल नहीं बताएंगे, वो ये वाला एंगल बताएंगे, ठीक है। क्योंकि जब दो एंगल का जोड़ हमें पता हो हम तीसरा एंगल ढूंढ सकते हैं। तीसरा एंगल ढूंढने के बाद हम ए एस ए क्राइटेरियन से वो ट्रायंगल बना सकते हैं। मतलब दो एंगल और उसके बीच की साइड्स की लंबाई हमें मालूम है। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे आप लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.